हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा long coat German shepherd dog की प्रॉब्लम्स के बारे में। जब भी एक ओनर Long Coat का puppy परचेज़ करता है तो उसको ये प्रॉब्लम फेस करनी ही पड़ती हैं। तो वही बताऊंगा इस वीडियो के अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम आती हैं जब आप एक Long Coat puppy परचेज़ करते हो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, बहुत ही कम कंपनियां जो इस लॉकडाउन में भी डिलीवरी कर रही हैं, लेकिन ऐसे में एक डॉग फूड की कंपनी है पेट्स लाइक, जिस पर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, वो डॉग फूड की डिलीवरी कर रही है और उनका बहुत ही अच्छा ऑफ़र आया हुआ है, वही बता रहा हूँ मैं आपको। देखो, उनके पास दो टाइप के फूड हैं, एक तो डॉग का फूड है, एक puppy का। प्रीमियम फूड है, जो डॉग का फूड है उसमें 24 ग्राम protein है और जो आपका puppy का फूड है उसमें 26 ग्राम protein है। उसमें ओमेगा थ्री भी है, जो कि आपके puppy या डॉग के कोट के लिए, स्किन कलर के लिए, मतलब टोटल शाइनिंग के लिए बहुत अच्छा है। उसमें विटामिन्स भी अवेलेबल है, बहुत सारी चीज़ें और हैं जो आपके puppy और डॉग की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। उनके बहुत अच्छे ऑफ़र आए हुए हैं। 10 किलो के पैक के ऊपर जो ऑफ़र है वो अवेलेबल है। जो उनका 10 किलो का डॉग का फूड है वो आपको 1380 में मिल रहा है मात्र, जो कि पहले और कॉस्टली था। और जो puppy का फूड है वो पहले था 2250 का, लेकिन अब उन्होंने 1850 का कर दिया है। ऑफ़र सिर्फ लॉकडाउन के लिए ही है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जा कर के आप इस फूड को ऑर्डर कर सकते हो। और भी ऑफ़र निकले हुए हैं, आप वहाँ से जा कर के इनकी साइट पर चेक कर सकते हो। और बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं इनके डॉग फीड के। मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ और भी वीडियो आएंगी। तो भाइयों, अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं कि अगर आप एक Long Coat का puppy लेते हो तो आपको क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती हैं। देखो, आप सभी को पता है आज के टाइम पर India में बहुत ज़्यादा डिमांड है Long Coat puppy की, German शेफर्ड की। जिस किसी को भी देखो वो Long Coat का German Shepherd puppy लेना चाहता है, लेकिन अभी तक उसको पता नहीं है कि इस डॉग को पालना कितना मुश्किल है, क्या-क्या प्रॉब्लम आगे आती हैं। लेकिन जब वो पाल लेते हैं, जब वो ले लेते हैं, घर पे आ जाता है उनका puppy, जब उनको इन प्रॉब्लम्स के बारे में पता चलता है तो वो ये सोचते हैं कि काश हमें ये पहले पता चल गया होता। तो इसलिए मैं ये वीडियो बनाने का जो मेरा है मोटिव है, तो मैं प्रॉब्लम आपको बता दूं। सबसे पहली प्रॉब्लम और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जिसमें सभी भाई परेशान हो जाते हैं, Long Coat का puppy जब अपने कोट पर आता है, जब उसकी श्रेडिंग होती है ना भाई, इतने बाल झड़ते हैं, इतने बाल झड़ते हैं, यहाँ तक कि फॉर एग्जांपल आपके घर के जो बर्तन है ना उनमें भी बाल पाएंगे। अब आप खुद सोच सकते हो ये कितना अनहाइजेनिक है। आपके घर में कोई बाहर से आता है, मेहमान वगैरह कोई आ रहा है, पड़ोस का कोई आ रहा है, अब वो देखे आपके घर में चारों तरफ बाल फैले हुए हैं, आप जहाँ पर खाना खा रहे हो वहाँ पर भी बाल पड़े हुए हैं, तो ये थोड़ा बेकार लगता है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी, आप कंट्रोल भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो एक नेचुरली है, वो श्रेडेड होते ही होते हैं, वो अपना कोट चेंज करते हैं। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है जब वो अपना कोट चेंज करते हैं, चारों तरफ बाल बिखरे पाएंगे, आप इसको रोक भी नहीं सकते, ठीक है ना। और दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है गर्मी को, गर्मी में इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। देखो, जिनके घर में एसी वगैरह है उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, डॉग आराम से वो जो है एडजस्ट कर लेगा। लेकिन अब नॉर्मल बंदे जिनके घर में कूलर भी नहीं है, पंखा है, वो Long Coat का puppy ले रहे हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। देखो वो एक तरीके से ना डॉग के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। यार आपको पता है, एक तो वो बाहर का डॉग है, ठीक है ना, अब तो खैर India में एडजस्ट कर चुका है, लेकिन इतने बड़े बड़े बाल हैं, वो गर्मी में कैसे एडजस्ट करेगा? चौबीस घंटे हाफता रहेगा, ठीक है, उसके अंदर पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाएगी क्योंकि हाफेगा तो लार गिरेगी। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब यही है, आप Long Coat puppy ना लो, जितना बेस्ट है ना आप रिच कोट puppy लो। आपने देखा होगा डॉग शो में भी मीडियम कोट का puppy, रिच कोट का puppy ही यूज़ होता है, जो अभी आया है ट्रेंड, एक डेढ़ साल से ही Long Coat का puppy यूज़ हो रहा है, बस वो भी ट्रेंड को देखते हुए, नहीं तो हमेशा से रिच कोट का ही puppy रहा है। आप उसको इतना श्रेडेड की दिक्कत भी नहीं है, आप उसको गर्मी में भी आराम से पंखे के नीचे भी रख सकते हो, नॉर्मली भी रख सकते हो। लेकिन Long Coat का puppy पंखे के नीचे रहना गर्मी के टाइम पर वो बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है, वो कंट्रोल नहीं कर पाएगा, आपको बार बार उसके वो जो बाल कटवाने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉब्लम है जब आप एक Long Coat का puppy पालते हो तो आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। तो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताना, शेयर करना और subscribe करना मत भूलना हमारे चैनल को। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks for watching, please subscribe my channel.